इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे Android TV के अंदर अगर यहाँ पर हम इनपुट चेंज कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर क्लिक करते हैं जैसे, तो यहाँ पर हमें कहीं पर भी एचडीएमआई का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए वाकई में यहाँ पर एचडीएमआई का कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। तो अब हमें क्या करना चाहिए यहाँ पर देख लीजिए। यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ से रिटर्न लाना है और यहाँ पर अपने सेटिंग्स में जाना है सबसे पहले स्मार्ट टीवी के। ठीक है, ये रही सेटिंग्स, इसको खोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिवाइस परफॉर्मेंस पर जाते हैं हम। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पर क्या करना है कि इनपुट्स पर जाते हैं, जो हमारी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं यहीं पर ही इसे खोलते हैं और अब यहाँ पर हमें एचडीएमआई दिख जाएगी। अभी एक कनेक्टेड भी है हमारी एचडीएमआई। अब यहाँ पर हमने क्या लगा रखा है, केबल। ठीक है, इसको हमें केबल से हटाकर एचडीएमआई पर लगाना पड़ेगा क्योंकि ये कस्टमाइज़ होते हैं नेम, हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बैक लाते हैं, यहाँ पर टू है, इस पर भी एचडीएमआई टू लगाते हैं। ठीक है, और यहाँ से भी एचडीएमआई है तो यहाँ से भी एचडीएमआई वन लगाते हैं। तो अब यहाँ पर ये एचडीएमआई लग चुका है। ठीक है, अब यहाँ पर जो है हम देखते हैं यहाँ पर एचडीएमआई को लाकर, तो अब हमारे यहाँ पर शो भी हो रही है और ये काम भी कर जाएगी। ठीक है, तो ये प्रोसेस रहता है इसका सिंपल सा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।